हेलो बेटा, आज मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आई हूँ deleted topics in business studies. Okay, हमारे ये 2020 और 21 सेशन में जो cbse ने कोविड के चलते एक, अ, कुछ टॉपिक्स जो हैं डिलीट किए हैं, ठीक है। अकाउंट्स में भी 30% अप्रॉक्सीमेट एंड इकोनॉमिक्स में भी 30% अप्रॉक्सीमेट जो है वो डिलीट किया है। तो आज हम देखते हैं कि बिजनेस में कौन-कौन से टॉपिक आपके डिलीट हुए हैं class 12th में, ठीक है बेटा। तो हमारा जो, अ, थर्ड चैप्टर है, देखो फर्स्ट और सेकंड चैप्टर जो हैं आपके nature and significance of management, उसमें कोई चेंज नहीं है, राइट। आपके सेकंड चैप्टर में भी कोई कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, लेकिन आपका जो थर्ड चैप्टर है ना बिजनेस एनवायरनमेंट, उसमें डिलीट हुआ है बेटा। एक तो आपका ये टॉपिक डिलीट हुआ है डीमोनेटाइजेशन कॉन्सेप्ट, ठीक है बेटा, ये इस सेशन के लिए रिलेटेड टॉपिक है। ओके, नेक्स्ट आपका डिलीट हुआ है impact of government policy changes on business, special reference to liberalisation, privatisation, globalisation in India. मतलब जो एलपीजी वाला टॉपिक है ना बेटा, उसका जो गवर्नमेंट का इम्पैक्ट है, ठीक है, वो आपका टॉपिक डिलीट हुआ है, ठीक है। ये सारे टॉपिक आपके बिजनेस एनवायरनमेंट में से डिलीट हो गए हैं। ओके, नाउ चैप्टर 4 में बेटा ये इतना इम्पोर्टेंट पार्ट माना जाता था प्लानिंग में, जो आपका चैप्टर 4 प्लानिंग है ना, उसमें जो भी आपके टाइप्स ऑफ प्लान है ना, सिंगल यूज स्टैंडिंग, आ, प्लान जो है, जिसमें ऑब्जेक्टिव आता था, स्ट्रेटेजी आता था, method, rule, budget, programme, procedure, ये सब के सब डिलीट हो गए हैं बेटा। ओके, चलो अब हम नेक्स्ट चैप्टर का देखते हैं कि चैप्टर ऑर्गेनाइजिंग यानी जो चैप्टर 5 है आपका, उसमें कितना डिलीट हुआ है। ओके, चैप्टर 5 में आपका डिलीट हुआ है बेटा formal and informal organisation concept, पूरा डिलीट है बेटा, ये होल टॉपिक डिलीट है। फॉर्मल एंड इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन ये टॉपिक पूरा डिलीट है बेटा, ठीक है, इसमें से हमें कुछ नहीं करना। ओके, नाउ आपका चैप्टर 6 देख लेते हैं, स्टाफिंग। स्टाफिंग में से क्या डिलीट हुआ है, ठीक है, स्टाफिंग में से डिलीट हुआ है आपका जो आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का आप रोल पढ़ते थे ना, आ, जो आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का, आ, एक टॉपिक है जिसमें रोल है, ठीक है, कि स्टाफिंग के से कंसर्न ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर क्या-क्या काम करते हैं, ठीक है, वो पूरा टॉपिक आपका डिलीट हो गया है बेटा। ओके, और चैप्टर डायरेक्टिंग में कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, नहीं बेटा, यस कंसंट्रेट करो थोड़ा सा, मैंने थोड़ा इसलिए ऐसा बोला। ओके, आपका चैप्टर डायरेक्ट, डायरेक्टिंग में डिलीट हुआ है इफेक्टिव कम्युनिकेशन के बैरियर्स।
आपके ना फोर टाइप्स के बैरियर्स होते हैं कम्युनिकेशन के, वो बैरियर्स आपके डिलीट हो गए हैं। और उसी के साथ उस चैप्टर के एंड में एक टॉपिक और है, how to overcome a communication barrier, right, ये टॉपिक आपका डिलीट हो गया है। ओके, कंट्रोलिंग में आपका एक छोटा सा टॉपिक डिलीट हुआ है, राइट, वो टॉपिक है आपका relationship between planning and controlling, right, relationship between planning and controlling, right बेटा। तो आज हम इस टॉप इस वीडियो में क्या सीख रहे हैं कि जो कोविड के कोविड की वजह से cbse बोर्ड ने आपका जो सिलेबस थर्टी परसेंट रिड्यूस किया है या कौन-कौन से टॉपिक आपके डिलीट किए हैं। ओके, अब सेकेंड पार्ट में आ जाओ। आपका चैप्टर नाइन जो है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसमें कोई चेंज नहीं है। आपका चैप्टर टेन है फाइनेंशियल मार्केट, उसमें कोई चेंज नहीं है। चैप्टर इलेवन में चेंज है बेटा। चैप्टर इलेवन में आपको कौन सा टॉपिक नहीं करना, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन टॉपिक नहीं करना, जिसमें कंपोनेंट्स हैं फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के, जैसे आ, आपके वो है ना कंपोनेंट्स, एक तो decision regarding channel of distribution और एक है आपका physical movements of goods and services, जिसमें ऑर्डर प्रोसेसिंग होगा, ट्रांसपोर्टेशन होगा, इन्वेंट्री कंट्रोल होगा, वो कंपोनेंट जो है वो डिलीट हो गए हैं बेटा। ठीक है, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का कंपोनेंट और चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, ये दो टॉपिक हैं उसमें, वो डिलीट हो गए हैं। ओके बेटा, now move to next chapter. Next chapter में आपका डिलीट हुआ है बेटा जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन चैप्टर है ना आपका, कंज्यूमर प्रोटेक्शन में जो डिलीट हुआ है वो हुआ है आपका importance, right, importance consumer protection की इम्पोर्टेंस वो डिलीट हुआ है। और एक डिलीट हुआ है एनजीओ का रोल, जो कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन होती है ना, चैप्टर के एंड में है बेटा ये वाला टॉपिक आपका, राइट, कि रोल ऑफ कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन और एनजीओ मतलब नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का रोल, ये आपका डिलीट हो गया है बेटा। ओके स्टूडेंट्स, आज हमने जो है वीडियो में ये देखा कि आपके cbse बोर्ड ने कौन-कौन से टॉपिक डिलीट किए हैं। ओके, आपको ये टॉपिक रीड नहीं करने हैं आपके एग्ज़ाम, बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए। ओके, अपनी बुक में से इन टॉपिक को आप डिलीट कर दीजिएगा। Okay students, thank you for watching my video and please share my video and subscribe my channel. Thank you so much students.